दोस्तों डिक्टेशन स्टार्ट हो गई तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। इंटरनेट पर दुनिया का नया परिदृश्य हिंदी का एक नया संसार दिखा रहा है। स्टॉप। एक नई आभासी दुनिया सामने दिखाई दे रही है। स्टॉप। इस समय हिंदी भाषा का जो प्रचार प्रसार इंटरनेट के द्वारा तकनीक के कारण वैश्विक स्तर पर दिखाई देता है कोमा वह चौंकाने वाला है। स्टॉप। अब तक आए सर्वेक्षण ये दिखा रहे हैं कि महामारी के दौर में हिंदी का अद्भुत विकास इंटरनेट के जरिए हुआ है। स्टॉप। खासकर ऑनलाइन और ओटीटी मंचों पर। स्टॉप। समूचे परिदृश्य को देखें तो पता चलता है कि हिंदी यूरोपीय भाषाओं और अंग्रेजी कोमा चीनी भाषा के साथ साथ विश्व की दूसरी बड़ी संप्रेषण भाषा के रूप में हमारे सम्मुख बड़ी मजबूती से अपना वैश्विक चेहरा लिए खड़ी है कोमा जिसमें रोजगार संप्रेषण और भारतीयता का हिंदी का एक अपना नया मुहावरा दिखाई दे रहा है। स्टॉप। यह भी सुखद अनुभव है कि अब हिंदी के नए शब्द और उनका प्रयोग सूचना तकनीक के संप्रेषण के कारण उस तरह से नए रूप में समाहित और नए शब्दों के द्वारा उच्चरित और पठन पाठन की दुनिया में सामने आ रहा है। स्टॉप। इन दिनों एक नया परिदृश्य हिंदी के विकास और प्रसार का नई तकनीक से विकसित हुआ है कोमा जिसमें मोबाइल फ़ोन से लेकर नए सूचना प्रसारण तकनीकी यंत्रों से हिंदी उन सब लोगों तक पहुंच रही है जहां तक पहले पहुंचना बेहद मुश्किल था। स्टॉप। मुझे याद है जब गांव में हिंदी की पढ़ाई के लिए स्कूलों में उन अध्यापकों पर सारा दारोमदार था कोमा पर अब सूचना की बदलती हुई तकनीक ने इंटरनेट के संजाल से हिंदी का एक विकसित और शुद्धता भरा नया संसार रच दिया है। स्टॉप। इन दिनों इंटरनेट की तकनीक से जो भाषा हमारे सामने है कोमा वह एक नई हिंदी है। स्टॉप। हालांकि यह भी सच है कि इंटरनेट के संजाल और अलग अलग विविधा के कारण हिंदी के शब्द जोड़ और भाषाई तकनीक का एक नया कैनवास या आधार पैदा हुआ है कॉमा जिसे पिछले समय के आभासी संसार में ऑनलाइन हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार की एक नई तस्वीर के जरिए प्रस्तुत किया है और यह बेहद मकबूल भी हो गया है। स्टॉप पैरा। हिंदी को लेकर जिस तरह का मुहावरा हमारे गांव और प्राथमिक स्कूलों में कॉमा खासकर भारतीय हिंदी पट्टी के प्रांतों में दिखाई देता है कॉमा उससे भी बुरी हालत कभी हिंदी प्रदेशों में हिंदी के बारे में दिखाई देती थी। स्टॉप। मगर तकनीकी नई दुनिया ने हिंदी के प्रचार और फैलाव के इतने आधारभूत परिवर्तन कर दिए हैं कि अब यह भाषा ट्विटर से लेकर दूसरे अन्य संप्रेषण माध्यमों की भाषा बन गई है। स्टॉप। एक समय था जब हिंदी का क ख ग घ अपने पुरातन अर्थ लिए हुए था कॉमा पर नई तकनीक ने इनके स्वरूप गूगल को बदल दिया है। स्टॉप। इंटरनेट की एक आभासी दुनिया में हाथ में मोबाइल और टैबलेट की स्क्रीन पर दुनिया और हिंदी की भाषा को निर्मित किया है कॉमा वह हिंदी का एक नया आधार बन गया है। स्टॉप। समय के साथ शब्दों के अर्थ बदल गए हैं कॉमा नए शब्द हिंदी में समाहित हो गए हैं। स्टॉप पैरा। पिछले करीब डेढ़ दो साल में समूचा विश्व ऑनलाइन और सूचना के संप्रेषण से सूचनाओं का आदान प्रदान कर रहा था और यह सिलसिला अब भी जारी है। स्टॉप। यह हिंदी का नया दमखम और चेहरा भी है कॉमा जिसमें यह समूचे विश्व की अन्य भाषाओं के साथ अपनी एक नई पहचान और भाषा के आधार पर एक नई दुनिया को इस तरह से बना रही है कि अब यह भाषा भी तकनीकी भाषा और सूचना प्रसारण माध्यमों के सभी के सभी माध्यमों द्वारा सोची समझी एवं पठन पाठन के साथ साथ शिक्षा और शिक्षण का एक नया आधार भी बन गई है। स्टॉप। इस विकास को हम गांव से महानगरों में आ रही नई भाषा के साथ समाहित करके जब देखते हैं कॉमा तब पता चलता है कि आने वाले दिनों का यह बदलाव भाषा का एक नया यथार्थ भरा सामरिक विकास चेहरा है और शायद इस बहाने यह भी तय है कि इस तकनीकी संप्रेषण शक्ति से दुनिया की समस्त भाषाएं कॉमा जिनमें हिंदी भी शामिल है कॉमा कितने त्वरित माध्यमों से बदलती जा रही है और लोग अब इसे अपनाने भी लगे हैं। स्टॉप पैरा।
अब इस माध्यम और आभासी दुनिया से शहर और गांव की दूरी सिमट गई है। स्टॉप। कहीं न कहीं यह कहना भी ठीक है कि अब दादा नानी और माँ की भाषा हर आदमी की भाषा का सलीका लिए एक नई दुनिया की ओर अग्रसर हो रही है और यही बदलाव भाषा को नए बदलाव से गुजरते हुए एक नई दुनिया और नई आशाओं के साथ कदम ताल का सुर ताल बना रहा है। स्टॉप। अब नई हिंदी गांव की हिंदी नहीं रही है और वह शहर की हिंदी और वैश्विक स्तर की हिंदी हो गई है। स्टॉप। हालांकि गांव में अब भी इन भाषाओं का एक ऐसा रूप हमारे सामने है कॉमा जहां दादी नानी की भाषा अभी भी जिंदा है। स्टॉप। अब समय है हिंदी के इस परिवर्तन के दौर को स्वीकार करने की और यह मानकर चलने की कि अगली पीढ़ी की नई हिंदी ही होगी कॉमा जिसमें यह स्वीकार करना होगा कि यह भाषा उस बहते दरिया की तरह है जो समंदर में ख़त्म हो जाता है। स्टॉप। भाषा का कॉमा विशेषकर हिंदी का यह दरिया देश को जोड़ने और गांव की विरासत और उसके रिश्ते को नए नज़रिए से देखने का भी प्रयोजनमूलक स्वरूप है। स्टॉप। पैरा। कोरोना महामारी के कारण चीन ने अपने पैर ठिठका लिए हैं। स्टॉप। नियमों में शक्ति है। स्टॉप। यही कारण है कि चीन में लगभग तेईस हज़ार से ज़्यादा भारतीय छात्र कॉमा कर्मचारी एवं कारोबारी फंसे हैं। स्टॉप। उन्हें अपने देश लौटने का इंतज़ार है। स्टॉप। अपने वतन की मिट्टी पर माथा रखकर उसे प्रणाम करने का इंतज़ार है कॉमा मगर चीन ने फिलहाल वीज़ा प्रक्रिया निलंबित कर रखी है। स्टॉप। भारत ने चीन की इस कठोर नीति पर निराशा जताई है। स्टॉप। चीन में भारत के राजदूत विक्रम मिस्री के अनुसार भारत ने चीन के कारोबारियों के लिए वीज़ा प्रक्रिया जारी रखकर व्यापार और वाणिज्य संबंध बेहतर करने की ओर कदम बढ़ाया है कॉमा पर चीन की ओर से किसी भी तरह की उदारता का संकेत नहीं मिल रहा है। स्टॉप। चीन को अपने देश में फंसे भारतीय नागरिकों को भारत भेजने की प्रक्रिया शुरू कर देनी चाहिए। स्टॉप। इस कोरोना महामारी ने अपने साये में करोड़ों जिंदगियों को निगल लिया है। स्टॉप। चीन ने भी अपने बहुत सारे नागरिक खोए हैं। स्टॉप। सुरक्षा का मसला आवश्यक हो सकता है कॉमा पर संवेदना को भी तो नहीं मारा जा सकता है। स्टॉप। भ्रष्टाचार के मामले में आज स्थिति इतनी दयनीय हो चुकी है कि शिक्षा और न्याय के क्षेत्र भी इससे मुक्त नहीं माने जाते। स्टॉप। देश के कर्णधार कहे जाने वाले नेता भ्रष्टाचार की दलदल में पहले से धंसे हुए थे। स्टॉप।